Hello friends, welcome to my YouTube channel BullMarkets. आपने अपने लाइफ में कभी ना कभी डोमिनोज का पिज्जा खाया ही होगा। आज Jubilant Foods जो Dominos Pizza की फ्रेंचाइजी को ओन करती है, उनके रिजल्ट्स आए हैं सेकेंड क्वार्टर के। हम उन्हें एनालाइज करेंगे एकदम सिंपल लैंग्वेज में और डिसाइड करेंगे कि हमें Jubilant FoodWorks में long term के लिए इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं। अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। सबसे पहले हम Jubilant FoodWorks की रेवेन्यू की बात करते हैं। इस क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू है 1302 crore rupees. Year on year 17% की सॉलिड ग्रोथ है, वही क्वार्टर ऑन क्वार्टर 4% की पॉजिटिव ग्रोथ है। दोनों ही पैरामीटर्स यानी कि ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही जगह पे पॉजिटिव ग्रोथ दिखाई देती है। अगर हम Net Profits की बात करें तो इस क्वार्टर में कंपनी का Net Profit है 132 crore rupees. Year on year solid 10% की ग्रोथ है, वही क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी 17% की ग्रोथ दिखाई देती है। Sales और Net Profit दोनों ही जगह पे अच्छी ग्रोथ यहाँ पे हमें दिखाई देती है। अगर हम Dominos Pizza के स्टोर्स ग्रोथ की बात करें तो लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में कंपनी के पास में 1435 टोटल स्टोर्स थे। एवरी क्वार्टर कंपनी ने अच्छी ग्रोथ दिखाई है, जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और इस क्वार्टर में कंपनी के पास में टोटल नंबर ऑफ स्टोर्स है 1700। इस क्वार्टर में कंपनी ने 76 नए स्टोर्स ऐड किए, जो कि काफी बड़ा पॉजिटिव मुझे दिखाई देता है। अगर हम अदर पैरामीटर्स की बात करें तो Net Profit मार्जिन 9.3% है। काफी मार्जिन पे दबाव दिखाई दे रहा है, जो कि एक नेगेटिव मान सकते हैं। डोमिनोज ने 76 नए स्टोर्स इस क्वार्टर में ऐड किए हैं और टोटल नंबर ऑफ स्टोर्स 1701 हो चुका है। और कंपनी ने 22 न्यू सिटीज में नई एंट्री ली है। डोमिनोज श्रीलंका की बात करें तो 37% का ग्रोथ है और 4 न्यू स्टोर्स कंपनी ने ऐड किए हैं। और अगर डोमिनोज बांग्लादेश की बात करें तो 42% का सॉलिड ग्रोथ है और एक नया स्टोर कंपनी ने ऐड किया है। अगर हम ऐप की बात करें तो हाईएस्ट एवर ऐप डाउनलोड हुआ है इस क्वार्टर में 9 मिलियन ऐप डाउनलोड्स हुए हैं, जो कि एक काफी बड़ा पॉजिटिव मुझे दिखाई देता है। Jubilant FoodWorks का करंट मार्केट प्राइस है 613। अगर ये आपको 500 या 525 के लेवल पे मिल जाता है तो वहां पे बाय कर सकते हैं, या फिर आप एवरी मंथ एक या दो शेयर बाय करके एक्यूमुलेशन कर सकते हैं। डिविडेंड यील्ड 0.2% है, कंपनी ज्यादा डिविडेंड पे नहीं करती है। रिटर्न ऑन इक्विटी 25% का है, जो कि काफी अच्छा नंबर दिखाई देता है। लास्ट 10 इयर्स का Sales ग्रोथ है 16% का, वही लास्ट 10 इयर्स का प्रॉफिट ग्रोथ है 15% का। अगर आपने 10 साल पहले Jubilant Foods में 10,000 रुपए निवेश किए होते तो आज आपके पास लगभग 46,000 रुपीस होते एट द रेट ऑफ 16%, जो कि काफी अच्छा रेट ऑफ रिटर्न माना जा सकता है। अगर हम प्राइस की बात करें तो कंपनी का स्टॉक प्राइस ऑलमोस्ट 25% डाउन है अपने 52 वीक हाई प्राइस से। अगर आपको long term के लिए इसमें इन्वेस्ट करना है तो आप इस लेवल पे भी थोड़ा-थोड़ा करके इन्वेस्ट कर सकते हैं।
Jubilant Foods ने काफी अच्छे रिजल्ट्स पेश किए हैं। Sales और प्रॉफिट दोनों ही जगह पे पॉजिटिव ग्रोथ दिखाई दे रही है। स्टोर्स में एडिशन काफी अच्छी दिखाई दे रही है। यहाँ पे एक्सपांशन होते हुए दिखाई दे रहा है हमें। आने वाले समय में Popeyes Chicken भी वैसे ही ग्रो करेगा जैसे डोमिनोज ग्रो किया है। Popeyes Chicken के टोटल एट आउटलेट्स है बैंगलोर में और वहां पे उनको काफी अच्छा रिस्पॉन्स आया है। आने वाले समय में वो अदर अदर सिटीज में भी एक्सपांड करेंगे तो यहाँ पे रेवेन्यू और Sales दोनों ही ग्रो करते हुए दिखाई देगा। और ये केएफसी का कॉम्पिटिटर है तो Popeyes Chicken काफी एक अच्छा कॉम्पिटिटर दिखाई देता है। आने वाले समय में क्यूएसआर इंडस्ट्री 20 परसेंट से ज्यादा ग्रो करने वाली है तो Jubilant Foods एक काफी अच्छा प्ले मुझे दिखाई देता है। अगर आप long term के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो Jubilant Foods में थोड़ा थोड़ा करके पैसा लगाओ, आने वाले समय में आपको अच्छा रिटर्न यहाँ से बनते हुए दिखाई दे सकता है। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.